Hello, hi, नमस्ते। Love Infinite चैनल में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Love infinite channel astrology, tarot reading and twin flame journey पर बहुत सी वीडियोस लेकर आता है, तो आप देखिए, सुनिए, समझिए और अपनी लाइफ को एक सही डायरेक्शन दीजिए। यहाँ कभी भी गलत डायरेक्शन नहीं दी जाती है, ना वीडियो से ना पर्सनल रीडिंग से। जो सही है वही करने को कहा जाता है। जो आप सुनना चाहते हैं वो इसमें नहीं होगा, जो आपको करना चाहिए वो आपको इसमें मिलेगा और साथ ही साथ पर्सनल रीडिंग में मिलेगा। चाहे आप टैरो रीडिंग से रीडिंग लेना चाहें, चाहे कोई कंसल्टेशन या फिर एस्ट्रोलॉजिकल वे में आप कोई आंसर जानना चाहें, तो फेथ जिसका जिसमें हो वो उसमें मुझसे सर्विसेज ले सकते हैं। Thank you so much. मैं हूं लक्ष्मी और आपको बताती हूं कि अगर आपको twin flame journey में हार्ट पेन जैसा समथिंग कुछ हो रहा है तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि हार्ट, heart ache या समथिंग कुछ ऐसा हार्ट अटैक जैसा समथिंग तो नहीं है। तो उससे तो पहले आप परिचित खुद ही हो जाएंगे कि हाँ ये कुछ फिजिकल सिम्टम या फिजिकल कोई ऐसे डिजीज़ जैसा तो नहीं है। पहले आप ये फर्म हो जाएं, फिजिकली तो कुछ गलत नहीं हो रहा ना, डॉक्टर्स के पास जाकर आप कंफर्म हो जाएं। Then फिर सोचें कि अब भी ये कुछ ना कुछ रह रह के सालता रहता है, दिल में दर्द सा होता रहता है, रोना भी आता है समटाइम, बहुत बार बहुत पेन फील होता है हार्ट में, जैसे कि ना किसी ने खंजर घुसा दिया और बस वो निकले ही ना, ऐसा है। तो ये आपके मन की बातें बाहर नहीं निकल पा रही हैं, उसका रीज़न ये है। Twin flame सोल हीलिंग एक बहुत ही धीमा प्रोसेस है जो कि आपको करना ही चाहिए। एक हीलिंग, आपको हीलिंग की ज़रूरत है आपके हार्ट को, सॉरी हार्ट चक्र पर आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। हार्ट चक्र की एक्सरसाइज करनी होगी। हार्ट चक्र पर रिलेटेड आपको मंत्र वगैरह आपको बोलने चाहिए। और हार्ट चक्र से रिलेटेड ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर की चीज़ें अगर आप खाएं तो वो ज़्यादा अच्छा है। ग्रीन वेजिटेबल्स और ग्रीन लीफी फूड्स खाएं तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि हार्ट में पेन है तो आपको कहीं ना कहीं कुछ ब्लॉकेज सी फील होती होगी, हेटफुलनेस भी आती होगी समटाइम, पेन भी होता होगा और ट्रस्ट इश्यूज भी होंगे, विश्वास नहीं होता होगा आपको, ना तो twin flame journey पर, ना डीएम पर, ना अपनी ही लाइफ पर। क्या सोच रहे हैं क्या नहीं सोच रहे हैं, इससे आपको बहुत तकलीफ हो रही होगी। इसका मंत्र है यम। यम जितनी देर तक हो सके उतनी देर तक करना है, ठीक है। उसको उतनी जितनी देर तक लंबी सांस खींच सकें उतनी देर तक आपने खींचना है यम करते हुए, और आपको फिर बैलेंस फील होगा। यदि अगर आप स्पिरिचुअल ईगो में आ गए हैं या ये हार्ट पेन में अगर आपको कहीं ना कहीं जेलेसी फील होती है किसी थर्ड पार्टी से या किसी भी बात से, या को डिपेंडेंसी लगती है, then आप ये समझिए कि आपका हार्ट पेन अभी जाने वाला नहीं है, क्योंकि ये बैलेंस्ड नहीं है, हील करने की ज़रूरत है। जो मैंने बताया यम का जाप करें वो अच्छा रहेगा।
और इससे रिलेटेड फिजिकल एक्सरसाइजेस होती हैं, वो कीजिए, वो अच्छा रहेगा। ग्रीन लीफी फूड्स खाइए, वो अच्छा रहता है। ज़्यादातर ग्रीन कलर या अपने ग्रीन बेडशीट, ग्रीन कर्टेंस और कुछ ग्रीन एक्सेसरीज ज़्यादातर लगाएं, पहने कुछ समय के लिए, जब तक कि heart ache या हार्ट पेन ये थोड़ा ठीक ना हो जाए, तब तक के लिए आप ये कीजिए तो अच्छा रहेगा। ठीक है, तो ये हीलिंग जो है बहुत ही स्लो प्रोसेस है जो कि पूरी जर्नी चलता रहता है। आपका twin flame journey का एक फेज़, एक नया एक्सपीरियंस और एक नया लेसन लेकर आता है जो कि आपकी सोल ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। जब तक आपको दर्द नहीं होगा तब तक आपको कैसे पता चलेगा कि अब मुझे ये काम नहीं करना है। जब बच्चा गिरता है आग में, पानी में, कहीं पर ऊंचाई से, तो उसे पता चल जाता है ना कि अब मुझे ये नेक्स्ट टाइम ये नहीं करना है, इस जगह पर नहीं जाना है, इस चीज़ को नहीं छूना है। वही चीज़ हम इंसानों के साथ है, हम लोग बहुत रिजिड हो जाते हैं अपने थॉट्स पर, तो हम समझ नहीं पाते हैं। अब क्योंकि आपके पुराने घाव जिसे कोर वुंडिंग्स कहते हैं, इससे आप परिचित हो जाते हैं। पुराने घाव चाहे वो Past Life के हों या जस्ट रिसेंट पास्ट के हों, जिसे कलेक्टिव कर्मास कहते हैं, या बचपन का, तो उस चीज़ में आप कहीं पर अटके हैं तो वो आपकी फ्री will आपको बड़ी फ्री तरीके से बता सकती है। फ्री will मतलब आपका ही अपनी आत्मा। अगर आपके दिल में हार्ट पेन या heart ache हो रहा है तो समझिए आपका डीएम आपको चेज करने लगा है। हाँ जी, twin flame journey में आप हैं, हार्ट पेन बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया है, जबकि आप अपने क्रिएटिव साइड पर काम करने लगे हैं। कोई ऐसी जेलेसी वाला फंडा भी नहीं है और लैक ऑफ एम्पैथी वाली बात भी नहीं है, फिर भी ऐसा क्यों हो रहा है आपके साथ? वो इसलिए हो रहा है कि डीएम जो है आपको थोड़ा सा चेस करने लगे हैं मेंटली, फिजिकली, और देखने लगे हैं इधर उधर सोशल मीडिया में, तो ऐसा हो रहा है। हार्ट चक्र में पेन फील इसी वजह से होता है। अब डीएम को आपने यदि ब्लॉक कर दिया है, यानी आप उन्हें अपनी एनर्जी नहीं दे रहे हैं, और उधर डीएम का वही हाल है जैसा आपका चेजर बनकर था। I mean energy exchange हो गई है और आप जो और जो डीएम है वो चेजर के फॉर्म में आ गए हैं। बट रिमेंबर कि आपको पिघलना नहीं है, क्योंकि आप एक एम्पैथ हैं, टू इमोशनल पर्सन हैं, तो आप सोचेंगे कि ये तो आपकी वजह से हुआ है, मेरी वजह से मैंने उनको इतना दुख दे दिया, नहीं नहीं मैं उनको दुख नहीं देख सकती, और फिर से वही सर्कल। इसीलिए अपने आप को कंट्रोल करें। और अब आप डीएम को अनब्लॉक करके सॉरी बोलना चाहेंगे तो ऐसा मत कीजिए, रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए। यहाँ पर आपको थोड़ा सा रुकने की ज़रूरत है। अम, अपनी नेगेटिविटी को सरफेस पर लाएं, ख़त्म करें। क्या चीज़ थी जो आप दोनों के रिश्ते में गड़बड़ ला रही थी, जो कि यहाँ तक अनब्लॉक या ब्लॉक सिस्टम जो भी चल रहा है उसमें आप आ गए हैं ऑन ऑफ की सिचुएशन में। So just trust on divine time and have fully faith on the universe, क्योंकि रीयूनियन आप चाहे ना चाहें, <laughs> अगर आप ऐसे ही स्ट्रांग बने रहेंगे तो रीयूनियन ज़रूर होगा। ठीक है, twin flame journey एक बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड फीलिंग्स है और ढेर सारे पॉजिटिव सरप्राइजेस से भरपूर है। तो जितने भी आपकी तकलीफ़ें हैं वो भगवान अपने आप ही सिखा देते हैं आपको कि इस तकलीफ़ से आपको कैसे बाहर निकलना है। और यही यिन यांग का बैलेंस करने की कोशिश है आपके अंदर के D F and D N D M energy दोनों को बैलेंस करने की ज़रूरत है। आ, ऐसा नहीं है कि आपकी डी एम की एनर्जी बिल्कुल ही हाई हो गई, एक बार हो जाती है। डी एफ को जब बहुत ही बुरा लगता है, बहुत पेन से सफ़र करते हुए करते हुए बाहर निकलती हैं और अपने आप को बार बार एक गिल्ट और शेम में ला ला के भी थक जाती हैं और अपने आप को छोड़ा हुआ प्रतीत फील करती हैं कि यार इसने मुझे फिर से छोड़ दिया यार, ये कोई बात है, मैं क्या यूज़ एंड थ्रो वाली चीज़ हूँ, जब मर्ज़ी आया यूज़ किया देन थ्रो, अब बिल्कुल ही ब्लॉक कर देता है, क्या मतलब है क्या ये। तो जब आप इस चीज़ से बाहर निकलना चाहती हैं ना तो आप बिल्कुल अच्छा बिल्कुल ऐसी डीएम की तरह ऐसी वो हो जाती हैं, बस क्या बताऊँ, वाइल्ड जिसे कहते हैं ना, वाइल्ड हो जाती हैं, तो एक्सट्रीम लेवल हो जाता है। अब वहाँ तक भी अगर आप पहुँच गई हैं देन इट्स ओके, अपने आप को फिर से गिल्ट पे ना लाएं, लेकिन वैसे ही रखें वो नहीं मैं कहूँगी। मैं ये कहूँगी कि उन दोनों चीज़ों को बैलेंस करें। असल में आप एक फीमेल बॉडी हैं और फीमे फेमिनाइन एनर्जी हैं, तो फेमिनाइन एनर्जी को डीएम के डीएम की एनर्जी के साथ बैलेंस करके चलना है। लॉजिकली और इमोशनली दोनों तरह से सोचते हुए कदम बढ़ाना है, प्लान करना है, एक्शन लेना है। समझ गए? थैंक यू सो मच समझने के लिए। ऐसे ही समझते रहें, आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद। ईश्वर आपके साथ है, कभी भी ना घबराएं। धन्यवाद।